सो दोस्तों आप लोग तो देख ही रहे थे कि tufani lal yadav और Sona pandey में जो है कैसा जंग जो है छिड़ा हुआ था। पूरी सोशल मीडिया पे जो है तबाही मचा हुआ है। तबाही यही मचा हुआ था कि tufani lal yadav और Sona pandey में जो है मैरिज को लेकर जो है विवाद चल रहा था। सो दोस्तों फाइनली इसका जो है खुलासा अब हो चुका है। खुलासा यही हुआ है कि दोनों के बीच में जो है जानबूझ के जो है विवाद किया जा रहा था। वो भी क्यों? क्योंकि ताकि tufani lal yadav का जो है गाना हिट हो सके और यहीं पर Sona pandey का जो मॉडलिंग का जो चार्ज है, जो वो गाने में नाचती थी, कमर डोलाती थी, उसका भी चार्ज जो है बढ़ जाए। पंद्रह हज़ार से सोच रही थी कि तीस हज़ार हो जाए। तो Sona pandey का मैं जब इंटरव्यू किया तो उस इंटरव्यू के करने के दौरान Sona pandey ने भी अपने गाने का जो है प्रमोशन कर रही थी। उसी दिन उनका जो है गाना आया था, आगे वाला में घास बा पीछे वाला में साफ बा। तो उनका ये गाना था। इस गाने का उस इंटरव्यू के दौरान वो जो है प्रचार करती हैं और ना वो मेरे ही चैनल पर वो जितने भी इंटरव्यू उस दिन देती हैं सभी के इंटरव्यू में वो अपने गाने का जो है प्रचार करती है, जिससे तो साफ दोस्तों ये जाहिर हो जाता है कि ना tufani lal yadav के जो है Sona pandey के साथ कंट्रोवर्सी है, ना ही Sona pandey का जो है tufani lal yadav के साथ कंट्रोवर्सी है। ये लोग का मिली भगत है और ये लोग जो है जानबूझकर कंट्रोवर्सी कर रहे हैं ताकि tufani lal yadav का गाना जो है वो ट्रेंड हो सके, वायरल हो सके और उनका गाना मार्केट में बजे और वो मार्केट में दिखे। और जानबूझकर ये लोग जो है विवाद कर रहे थे ताकि गाना जो है बजे, लोग सुने और यहाँ पर आम जनता को जो है बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। आप लोग देखिए कि Sona pandey जो है सत्रह तारीख विश्वकर्मा पूजा के दिन जो है tufani lal yadav के फ्लैट पर जो है पहुंचती है। Tufani lal yadav के फ्लैट पर पहुंचने के दौरान उनके जो है दरवाजे को जो है पूछती हैं, सर पे जो है आंचल रखती हैं, उनके नीचे गाड़ी के पास जाती है, गाड़ी में गाड़ी के पास जाकर उनके गाड़ी को जो है वो पूजा करती है। बताइए भाई ये कौन सा बेवकूफ़ी है कि उनके फ्लैट पे पहुंचकर उनके घर पे ताला मारा हुआ है, उनके गाड़ी पे जाके माला रखकर पूजा कर रही हैं Sona pandey जी। आप लोगों को तो पता ही होगा कि मगही के दो बड़े सुपरस्टार आशीष यादव और रोशन रोही है। रोशन रोही का दोस्तों मगही में पहला जो है मूवी आ रहा है और उस मूवी का जो है यहाँ पर फोटो जो है वो लोग जो है रिवील कर देते हैं। और फाइनली दोस्तों मगही में फर्स्ट टाइम ऐसा होगा कि आप लोगों को जो है मूवी देखने को मिलेगा और वो जो है स्टार होने वाले हैं रोशन रोही। रोशन रोही ने मगही इंडस्ट्री में जो है पहला कदम रख दिया है मूवी में और रोशन रोही का पहला मूवी आने वाला है यानी मगही में। तो जितने भी मगही के चाहने वाले जो दर्शक है, अब आप लोग जो है सीना तान के खड़ा हो जाओ और मूवी देखने के लिए डायना हॉल, सिनेमा हॉल में जाइए, सिम्प्लेक्स में जाइए, जहां जहां जो है मूवी लगेगा मूवी को देखिएगा, एंजॉय करिएगा, क्योंकि मगही में दोस्तों रोशन रोही ने पहला बार जो है इतिहास रचने वाले हैं और मूवी जो है मगही में लाने वाले हैं। नेक्स्ट कंट्रोवर्सी जो है आपको पता ही है कि पवन सिंह और ज्योति सिंह में जो है मैरिज को लेकर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी था। जैसे ही जो है चुनाव नज़दीक आता है तो चुनाव में भी जो है दोस्तों ज्योति सिंह जो है घरों घरों घूमकर, गांव गांव घूमकर जो है प्रचार करती हैं, हाथ जोड़ती हैं ताकि उनके पति देव यानी पवन सिंह जो है वो चुनाव जीत जाएं। किस तरह से कड़े धूप में मेहनत कर रही थी, संघर्ष कर रही थी और उसी दोस्तों उतना ज़्यादा मेहनत करने के बाद भी पवन सिंह जो है जीत नहीं पाते हैं। और फिर फाइनली यही होता है, मतलब जो लोग अनुमान कुछ लोग लगा रहे थे कि फाइनली अब जो है दूरियां जो है बनने लगी हैं, यानी पवन सिंह ज्योति सिंह में जो है दूरी होने लगा है। और फाइनली ज्योति सिंह जो है अपने आईडी से जो है मतलब पोस्ट करते हैं ऐसा कुछ वर्ड जो आप लोग शायद सुन के पवन सिंह के फैन को यार बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा कि यार ये पवन सिंह ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो ऐसा उनका पोस्ट से ये पता चलता है कि कहीं ना कहीं ज्योति सिंह जो है अब जो है पवन सिंह से जो है काफ़ी ज़्यादा दूरी बनने लगा है। और ऐसा मार्केट में बताया जा रहा है कि पवन सिंह ज्योति सिंह में दोस्तों लेकर के दोनों में जो है तलाक होगा, डिवोर्स होगा, दोस्तों वो देखने को मिल रहा है। और न्यूज़ ये भी चलाया जा रहा है कि पवन सिंह जो है वो तीसरा शादी करने वाले हैं। भाई ऐसा कैसे हो सकता है बताओ, उतने कड़े धूप में जो है ज्योति सिंह जो है हाथ जोड़ती हैं, घरे घरे घूमती हैं, पूरे काराकाट क्षेत्र में जो है उतने कड़े कड़ाके की धूप में दोस्तों वो घूम घूम कर जो है पवन सिंह के लिए हाथ जोड़कर गुहार मानी थी कि पवन सिंह जो है हमारे पति को जिताइए। फाइनली नहीं जीतते हैं और अब जो है पवन सिंह का जो दूरियां वो बनने लगी है। ये जो है एक गाना आता है दोस्त पागल के मेहरारू, और वो गाना जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जो है मतलब कि मस्त वायरल हो रहा था, काफ़ी ज़्यादा वो गाना जो है बज रहा था। और जो गाने की जो सिंगर थी उनका नाम था नेहा सिंह पगली। नेहा सिंह पगली का जो है दोस्तों गाना मस्त वीडियो जो है चल रहा था। फिर दोस्तों कुछ लोगों का जो है नज़र पड़ जाता है, नज़र पड़ता है ऐसा कि गाने को जो है वो ब्लॉक करा दिया जाता है। नई जो सिंगर जो कलाकार जो गाना गाती है दोस्तों उनके जो है करियर पे जो है काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ जाता है। और आई बी विजेंद्र सिंह जो है काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, गुस्सा आकर लाइव अगर बोलते हैं कि इस इस सी एम एस जो लोग फेक स्ट्राइक मार रहे हैं, फेक स्ट्राइक मार के गाना ब्लॉक करा दिए रहे हैं, इस पर जो है कानून को नया नियम लाना चाहिए, यानी बिहार सरकार को इसके ऊपर जो है कदम उठाना चाहिए। फिर फाइनली बी I B Vijendra Singh अपने म्यूजिक कंपनी आकांक्षा म्यूजिक से जो है उस लड़की का जो है गाना को फिर से जो है दोबारा री अपलोड करते हैं। और फिर दोस्तों पता ही होगा कि बबीता मिश्रा का काफ़ी अच्छा जो है कनेक्शन बना रहता है ज्योति सिंह से, ज्योति सिंह के साथ मतलब फैमिली के साथ उठ बैठ अच्छा उनका रहता है। तो मिश्रा कुछ भी बोलती हैं तो लोग जो है उसको सुनते हैं और विश्वास करते हैं। तो बबीता मिश्रा ने जो इंटरव्यू देती हैं इंटरव्यू देती हैं गंगा न्यूज़ वाले चैनल पर, अब बताती हैं कि किस तरह से पवन सिंह और ज्योति सिंह में जो है फिर से दूरियां बढ़ने लगी है। अब पवन सिंह जो है वो तीसरा शादी करने वाले हैं। ज्योति सिंह को दोस्तों जो है वो यूज़ किए थे काराकाट के दौरान, ऐसा बबीता मिश्रा मतलब बताती हैं कि काराकाट में उनको बस यूज किया गया था और अब जो है दूरियां दोनों में जो देखने को मिल रही है। कोई भी मतलब दोस्तों ये कंट्रोवर्सी जो है चलते आ रहा है काफ़ी दिन से, आपको पता ही है पवन सिंह ज्योति सिंह में जो है विवाद को लेकर, और आए दिन मतलब पता नहीं कब होगा यार पवन सिंह। पवन सिंह जो है आपको शुभांकर मिश्रा के पॉडकास्ट में ये भी बोलते हैं, जब शुभांकर मिश्रा जब क्वेश्चन करते हैं कि बताइए छोटा पावर स्टार कब आने वाला है, तो पवन सिंह बोलते हैं कि बहुत जल्द आने वाला है। एक छोटा सा हिंट देते हैं पवन सिंह, तो कहीं लोगों का ऐसा मानना है कहीं तीसरा शादी तो नहीं करने वाले हैं। विश्वकर्मा पूजा पे जो है आपको तो पता ही होगा कि लोग जो है विश्वकर्मा भगवान को पूजा करते हैं, लेकिन ये तो अनर्थ हो गया भाई, नरेंद्र मोदी को लोग पूजा कर रहे हैं, मतलब विश्वकर्मा भगवान के मुंह पे जो है नरेंद्र मोदी का पिक्चर लगाकर लोग जो है पूजा कर रहे हैं। अब आप लोग सोच रहे हो कि ऐसा कैसे हो सकता है, तो हाँ दोस्तों ये मैं सही बता रहा हूँ, लोग इसलिए पूजा कर रहे थे क्योंकि उसी सत्रह सितंबर को जो है विश्वकर्मा पूजा था, उसी दिन जो है नरेंद्र मोदी जी का बर्थडे आ गया था, तो इसीलिए दोस्तों उस दिन जो है नरेंद्र मोदी जी का विश्वकर्मा भगवान का दोनों को लोग जो है वहाँ पे पूजा कर रहे थे। वाह भाई क्या बेवकूफ़ी है, क्या अंधभक्त लोग हैं यहाँ पे।
आज के दिन जो है तेजस्वी यादव जो है अपने इंस्टाग्राम आईडी पे जो है शेयर करते हैं, दुकान में घुसकर बीजेपी के जो नेता थे, मतलब बीजेपी के जो समर्थक थे, जो नेता थे, वो लोग दुकान में घुसकर पिस्टल टान के अपना रंगदारी, अपना हफ्ता वसूली जो है करने गए थे दुकान में। मतलब रंगदारी ना करने पे, हफ्ता पैसा नहीं देने पे उन, उनके साथ जो है मारपीट किया गया, गाली गलौज किया गया, बंदूक टान के दिखा दिया गया कि ठोक देंगे। तेजस्वी यादव दोस्तों इस चीज़ को जो है शेयर करते हैं, सीसीटीवी फुटेज जो है वायरल करते हैं, मतलब अपने रील पर जो है डालते हैं तेजस्वी यादव। तो आप लोग जाकर देख सकते हो कि बिहार में भैया जी किस तरह से दिन दहाड़े, मतलब कि किसी के ऊपर जो पिस्टल तान दिया जा रहा है कि आप हमको हफ्ता नहीं दोगे तो हम आपको ऊपर ये कर देंगे, वो कर देंगे, गाली गलौज मारपीट। तो दोस्तों ये कहाँ तक सही है? इसके ऊपर जो है तेजस्वी यादव पूरा जो है टारगेट करते हैं, टारगेट करते हैं कि इसमें जो है पता नहीं नरेंद्र मोदी जी का क्यों नहीं ध्यान जा रहा है, इसमें हमारे बिहार के माननीय मुख्यमंत्री सीएम नीतीश कुमार जी एकदम लगता है सोए हुए हैं। उन्होंने अब साइड में दोस्तों मैं पोस्ट लगा दूंगा, आप लोग देख सकते हो तेजस्वी यादव ने क्या क्या लिखा है। तो दोस्तों आज के न्यूज़ के लिए बस इतना ही। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा अपना राय विचार कमेंट करके एक बार जरूर बताएं। Raj Roushan vlogs YouTube channel पर नए आए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।